तो हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप दोस्तों। आज मैं आपको बता रहा हूँ एक और गुड लक मॉड्यूल के अपडेट के बारे में। जैसा कि मैंने दो तीन दिन से पहले भी बता रहा हूँ कि नए नए गुड लक जो मॉड्यूल होता है गुड लक ऐप में, उसमें अपडेट्स आ रहे हैं। अभी आज फिर एक नया अपडेट्स आया, या फिर बोल सकते हैं वो भी कल भी आया था। आज मैं उसके बारे में बताने वाला हूँ, जिसका नाम है क्लॉक फेस ऐप। ये फेस क्यों होती है और इस अपडेट में क्या दिया गया आगे आपको बताने वाला हूँ। आगे बढ़ने से पहले यार मेरे चैनल को जरूर Subscribe कर लेना, नोटिफिकेशन बेल आइकन को भी दबा देना, ऐसी नई अपडेट आपको सबसे पहले मिलेगी। तो चलते हैं दोस्तों आगे। मेरा नाम सनी अरोरा, आपका स्वागत है मेरे चैनल SA TECH में। तो दोस्तों जैसा कि मैंने बताया, मैं आपको बताने वाला हूँ गुड लक ऐप के एक मॉड्यूल के बारे में जिसका नाम है क्लॉक फेस ऐप। तो उसके लिए मैं आपको ले जा रहा हूँ यहाँ पर गुड लक की ऐप में। यहाँ पर आप जाएंगे गुड लक वाली ऐप में। गुड लक वाली ऐप में जाने के बाद आप यहाँ पर देखेंगे एक नया अपडेट्स आपको मिल रहा होगा क्लॉक फेस के अंदर। उसके लिए मेकअप वाले में जाएंगे तो यहाँ पर आप देखेंगे आपको मिलेगा सबसे नीचे क्लॉक फेस के अंदर एक नया अपडेट आपको मिल रहा होगा। जैसे ही आप उस पर क्लिक करेंगे वो आपको ले जाएगा आपको अपने गैलेक्सी स्टोर पे और ये बता देगा कि ये अपडेट यहाँ पर अवेलेबल है। अब यहाँ पर ये अपडेट को कब रोल आउट किया गया सबसे पहले बता दूं, इस अपडेट को रोल आउट किया गया 21 तारीख को रोल आउट किया गया, जो कि 83 MB का ये अपडेट है। इस अपडेट में क्या किया गया मेनली आप यहाँ पर देखेंगे fix minor issue in one U I 5.0। मतलब कि अगर आप वन you आई 5 पॉइंट पे जा चुके हैं या फिर बोल सकते हैं आपका डिवाइस वन you आई 5 पॉइंट के लिए कंफर्टेबल हो चुका है, तो वहां पर आपको इसका जो भी बग्स थे उसको वहां पर फिक्स आउट कर दिया गया है। अभी आगे आपको बताने वाला हूँ इस अपडेट के बाद कैसे आप इसको क्लॉक फेस का यूज करते थे। अगर आपको नहीं पता कि क्लॉक फेस को कैसे यूज करते हैं, आगे आपको बता देता हूँ। और जो भी कुछ बग्स थे, ऐसा नहीं कि वन you आई 5.0 वाले ही लोगों को फायदा हो, जिनमें वन you आई 4 पॉइंट है उनको कोई फायदा नहीं होगा, उसमें भी कुछ ना कुछ बग्स होंगे वन you आई 4 पॉइंट में, उसको भी फिक्स किया गया होगा। और जब भी कोई नया अपडेट आता है कोई भी ऐप का, उसमें सिक्योरिटी भी अपडेट की जाती है। तो हमेशा आपको अपने मोबाइल में को मोबाइल को या कोई भी ऐप को जिसको आप ज़्यादातर यूज़ करते हैं उसको अपडेट करके रखना चाहिए, मेरा पर्सनल सजेशन है। तो इसको होने देते हैं पहले अपडेट, फिर आगे आपको बताता हूँ। फाइनली ये दोस्तों हो चुका है ओपन। ओपन होने के बाद मैं आपको ले जा रहा हूँ यहाँ पर इसको गुड लक अपडेट हो चुका है। अपडेट होने के बाद मैं आपको ले जा रहा हूँ यहाँ पर गुड लक ऐप में। गुड लक ऐप में जाने के बाद जैसे कि मैंने यहाँ पर आप देखेंगे ये यहाँ पर इस आपको दिख रहा होगा, ये यहाँ पर लगा हुआ है। अब मैं आ गया वापस यहाँ पर। यहाँ पर आने के बाद मैं गया क्लॉक फेस में। क्लॉक फेस में मैं लॉक स्क्रीन पे गया। लॉक स्क्रीन पे जाने के बाद या फिर आप चाहें तो यहाँ पर भी आ सकते हैं ऑलवेज ऑन डिस्प्ले पे। ऑलवेज ऑन डिस्प्ले पे आया। ऑलवेज ऑन डिस्प्ले पे आने के बाद लाइक मैंने यहाँ पर ये सेट कर दिया, तो आपको इतने सारे यहाँ पर मिल जाएंगे। जोन सा भी आपको सेट करना है आपको उसको सेट कर दीजिए। लॉक स्क्रीन पे वो सेट हो जाएगा, या बोल सकते हैं ऑलवेज ऑन डिस्प्ले पे वो वहाँ पर सेट हो जाएगा। जैसे ही आप सेट करेंगे वो आपको सबसे ऊपर मिल जाएगा। राइट क्लिक में आप देख रहे होंगे सबसे ऊपर वो आ चुका है। यहाँ पर आपको बहुत सारे मिल जाएंगे, आप उसमें से जो भी लगाना चाहे लगा सकते हैं। या प्लस में करेंगे तो आप इसमें कुछ एडिट करना चाहे तो अपने हिसाब से एडिट कर सकते हैं। ऐसे ही यहाँ पर नीचे की तरफ आएंगे, माई क्लॉक में, तो माई क्लॉक जो भी आप एडिट करेंगे वो आपको यहाँ पर मिल जाएगी। वॉचेस में जाएंगे तो आपने samsung वॉच के लिए भी यहाँ पर आप वहाँ पर डिज़ाइन कर सकते हैं। सेम ऐसा ही अगर आपको लॉक स्क्रीन क्लिक करना है तो लॉक स्क्रीन पे जाइए। लॉक स्क्रीन वाले पे जाने के बाद यहाँ पर आपको क्या करना है, जिसको भी आपको लगाना है अपने लॉक स्क्रीन पे आपको उस पर क्लिक कर लेना है। बट ये मुझे ऐसा लग रहा है मैंने अपडेट होने का ट्राई करा, ये वर्क नहीं कर रहा है। आप देखेंगे जब भी मैंने इसको कोई सा भी अप्लाई करूँगा अप्लाई ही नहीं हो रहा है। अप्लाई दिखा देगा बट वो वर्किंग में नहीं आ रहा। आप देख रहे होंगे सिर्फ वही वाला वहाँ पर वर्किंग में चल रहा है जो ऑलरेडी है। ये अब मुझे बग लग रहा है कि लॉक स्क्रीन पे आप यहाँ पर सेट नहीं कर पा रहे हैं। ऑलवेज ऑन डिस्प्ले के लिए आप सेट कर सकते हैं बट लॉक स्क्रीन के लिए यहाँ पर सेट नहीं कर रहे। कितने सारे यहाँ पर दिए हुए हैं, अगर मैं कोई दूसरा भी लगाता हूँ तो वो भी वो नहीं सेट हो रहा है। आप देख रहे होंगे, चाहे मैं लॉक करके भी बता दूँ आपको तो भी वो वहाँ पर सेट ही नहीं हो रहा है। कुछ बग फिक्स लग रहा है, मुझे लग रहा है इस अपडेट के बाद कोई बग आ गया है, वो अब फिक्स ही नहीं हो रहा है, वो वहाँ पर सेट ही नहीं हो रहा है। तो ये ऐसे वर्क करता है, सिंपली आप यहाँ से क्रिएट करके उसको कर सकते हैं। ऑलरेडी मैं वीडियो बना रखा हूँ जिसके पहले मैंने बताया हुआ है, उसका लिंक मैं आई बटन दे दूंगा। आज की वीडियो में सिर्फ यही था इस अपडेट के बारे में, बट मुझे इस अपडेट के बाद एक बग फिक्स लगा या बग्स इशू लगा जो कि आपने खुद ही देख लिया, बग की प्रॉब्लम लग रही है जिसके अंदर अपना लॉक स्क्रीन पे आप वहाँ पर क्लॉक का फेस चेंज नहीं कर पा रहे हैं, जो इस अपडेट के बाद मुझे लगा one U I four point zero में। वन you आई फाइव पॉइंट ज़ीरो में क्या है ये मुझे नहीं पता, बट फोर पॉइंट ज़ीरो में ये वर्क नहीं कर रहा है, अभी आपके सामने मैंने बताया। उम्मीद है कि आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी, तो thank you. दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ लाइक जरूर करें, और अगर आपको लगता है उसमें मेरी कुछ कमी है तो मुझे डिसलाइक भी कर सकते हैं, या फिर अगर आप मुझसे कुछ पूछना चाहते हैं इस वीडियो से रिलेटेड या कुछ भी, आप मुझे डायरेक्टली Comment करके पूछ सकते हैं, या आप मुझे डायरेक्टली इंस्टाग्राम पे डीएम करके भी पूछ सकते हैं। और सबसे जरूरी चीज़, अगर अभी तक आपने मेरे चैनल Subscribe नहीं किया है तो प्लीज़ यार चैनल जरूर Subscribe करना, नोटिफिकेशन बेल आइकन को भी दबाना, ताकि ऐसी नई अपडेट आपको सबसे पहले मिले। और हो सके तो मुझे फेसबुक फॉलो करना भी ना भूलें, इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो thank you दोस्तों।